भगवान शिव ने विश्क्यों पिया। जो की अमर्ता प्राप्त करवा सकती थी। वह भाग कर गए भगवान वर्मा और विश्कों से सहायता मांगी। जिन्हों ने उनसे कहा कि वह एक शिव ही हैं जो तुम्हारी सहायता कर सकते हैं। जिसके बाद दोनों पक्ष कैलाश की ओर निकल पड़े और भगवान शिव की अराधना की। जिसके बाद शिव ने वह विश्कों धारन तो कर लिया। लेकिन उनकी संगी नीमाता पार्वती घबरा गई। और अपने पती के गरदन को दोनों हाथों से पकड़ लिया। और इसी प्रकार उनका नाम विश्कंठा जिसका अर्थ है कि वह जिसने विश्कों पकड़ा शिव के कंठ में यहाँ पड़ा। उस विश्क ने उनकी कंठ का रंग परिवर्दित कर दिया और वह पूरी तरह नीला पड़ गया। और इसी लिए उन्हें नहीं कंठ भी बुलाया जाता है। और भी ऐसी रोचक कहानिया सुनने के लिए हमारा यूट्यूब चानल सेव अंडेंजिट स्टोरीज देखते रहे। अबसे लिए सेवाण में लिए यूएट के लिए हमारा बाता है। झाल… कर दो कर दो